समाज कल्यान मंत्री के पदसेश्रीफा देने वाली पूर्व मंत्री मंजू वर्मा और उनके पती चंद्रशेखर वर्मा पर अब गिरफतारी की तलवार लटकने लगी है चेरिया बर्यारपूर थाना कांड संख्या 148.18 आम सैक्ट के मुकदमे में पूर्व समाज कल्यान मंत्री मंजू वर्मा और पती चंद्रेश्वर वर्मा की अग्रिम जमानत याचिका को ADJ-5 की खोट ने खारिस कर दिया है विगत 17 अबस्त को मंजू वर्मा और चंद्रेश्वर वर्मा के बेगुसराई के चेरिया बर्यारपूर इस्तित आवास पर CBI की चाप इमारी के दौरान बरामत सभी 50 जीवित कार्थूस अवैद पाए गए हैं इस मामले में CBI के DSP ने मंजू वर्मा और उनके पती के खिलाफ अवैद हत्यार वा कार्थूस रखने की चेरिया बर्यारपूर थाने में प्रात्मी की दच कराई थी बेगुसराई पुलिस ने जब्त किये गए सभी कार्थूस को जाज के लिए पटना इस्तित विधी विज्ञान प्रयोकशाला भेज दिया था तो मंजू वर्मा के पती के अग्रम जमाना तियाचिका आखारीज हो गई है और अब जल्द हो सकती है गरफतारी मंजू वर्मा के घर से कई अवयाद समान बरामद हुए थे और अब देखना होगा कि क्या कुछ इस सब पूरे मामले में सामने आता है समाज पूर्व समाज कल्यान मंत्री मंजू वर्मा और उनके पती चंद्रशेकर वर्मा पर अब गरफतारी की तलवार रटक सकती है विगत 17 अगस्त को मंजू वर्मा के बेगुसराई के आवास पर सीबी आई की चाप इमारी के दोरान गाफे कोछ ऐसे आवयाद समान पाए गए और जिसके बाद बेगुसराई पुलिस ने जब्त किए अगर सभी कारतूसों को जांच के लिए पतना इस्तित विदी विग्यान प्रयोक्साला भीज दिया था और अब देखना होगा कि इस पूरे मामले में क्या कुछ आगे कार्यवाई होती है फिलहाल ये कहा जा रहा है कि जल्द ही गिरफतारी हो सकती है पूर्व समाज का लियान मंत्री वंजू वर्मा और उनके पती चंदरशेखर वर्मा पर गिरफतारी की तलवार लटकती वी दिख रही है